आज हम बना रहे हैं खट्टा मीठा पोहे का चिवड़ा। इसके लिए हमें चाहिए मसाला। यहाँ पे हमने दो चम्मच शुगर ली है, एक चम्मच हमने लिया है नींबू का सत और ये हमने लिया है एक चम्मच सॉल्ट। आप स्वाद अनुसार मसाला डालें, अगर खट्टा नहीं खाते हैं तो आप आधा चम्मच नींबू का सत डालें। यहाँ पे हमने डेढ़ चम्मच हल्दी ली है और हमने आधा किलो पोहे लिए हैं और सौ ग्राम हमने लिए मूंगफली के दाने। आइए इसको हम बनाते हैं। मसाला हम डालेंगे, सभी मसाला हमने लिया था उसको हम मिक्सर जार में बारीक सा पीसेंगे। शक्कर और नींबू का सत, नमक, इसको हम बारीक सा पीस लेंगे मिक्सर में। ये मसाला हमारा बनके तैयार है। अब हमें पोहे को रो, रोस्ट करना है। हाई फ्लेम पे हमने तेल रखा है मूंगफली का, उसमें हम पोहे तलेंगे। धीरे धीरे आप पोहे डालें, झारी को हिलाते जाएं। आप यहाँ पे कढ़ाई में पूरी झारी से भी तल सकते हैं पोहे डाल के। मैंने इसमें झारी के अंदर पोहे डाल के करा है यूज़। तो आप पोहे एक तपेली में निकालते जाएं। इस प्रकार हमने सभी पोहे तल लेंगे। कटोरे में निकालने से ऐसा होता है कि उसका तेल नीचे रह जाता है और ऊपर पोहे रह जाते हैं। अब हम डालेंगे मूंगफली के दाने, इनको भी रोस्ट करेंगे हम। इसको दो मिनट लगा हमको समय। अब हम इसको भी इसी में निकाल लेंगे। आप चाहें तो बटर पेपर में निकालें। अब हमने यहाँ पे फ्राई करने के लिए एक चम्मच तेल रखा है। तेल में हम हल्दी डालेंगे। हल्दी अच्छी सी रोस्ट हो जाएगी तब हम इसमें हमारा चिवड़ा तला हुआ डालेंगे और अच्छा सा हिलाएंगे। यह बहुत टेस्टी चिवड़ा है, बच्चों को ज़रूर पसंद आएगा। आप बनाइएगा। सब पोहे आप निकाल लेंगे और नीचे नीचे इसमें तेल रह जाएगा। अच्छा सा हम मिलाएंगे। बचा हुआ तेल देखिए इसमें रह गया है कटोरे में। अब अच्छा सा मिलाएंगे हम इसको और इसमें हम डालेंगे। अब हमने जो मसाला मिला रखा था वो हम डालेंगे। अब हम यहाँ पे गैस बंद कर देंगे और अच्छी तरह से हिलाएंगे कि हमारा नमकीन चिवड़ा तैयार है। अगर मेरा चिवड़ा आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और चिवड़ा कैसा बना आप बना कर देखिएगा और मैसेज में ज़रूर लिखिएगा। Thank you.